स्वागत है दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल उत्राखन नेक्स्ट एक्जाम में तो आज हम पढ़ेंगे भाग तीन मौली कदिकार इससे पहले मैं भाग एक और भाग दो पढ़ा चुका हूं तो मौली कदिकार अनुचित 12 से 30 हम पढ़ रहे हैं मौली कदिकारों को भारत क कभा मैंगना काटा की संगय दी गई अब यह मैंगना काटा क्या है इसकी सुरुवात कहां से भी कैस के बारे में देखते में मैखना काटा सन 1215 इस भी में ब्रिटेन के समराद द्वारा वहां के किसानों को कुछ कागज पर लिखकर कुछ अधिकार सौपे गए थे तो कागज पर लिखकर क्या किये गए थे वहां के किसानों को अधिकार दिये गए थे और इसलिए मौलिक अधिकारों को क्या कहा गया है मैखना काटा की संग्या भारत में दी गई है अब देखते हैं भारत में सरपढ़ता मौलिक अधिकारों की मांग का भूई तो मौलिक अधिकारों की मांग बाल गंगादर तिलक के सुराज विदेयक में की गई थी सरपढ़ता तो कब की गई थी 1895 में बाल गुंगादर तिलग द्वारा मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी ठीक आगे चलते हैं मोतिलाल नहरू द्वारा नहरू रिपोर्ट में भी मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी यह की गई थे आपके 1928 işte 1938 में पिन मौलिक अधिकारों की मांग मोतिल्ला नहरु के विध्यक में इसी तरह से Congress के क्राची अधिवेशन में 1931 में मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी और इसके अध्यक्सता की थी बाल घंगा दर्त लगने और किसमें उनका एक सुराज बिदेयर था उसमें उसके बाद मुतिलाल नहरू ने भी नहरू रिपोर्ट में मौलिक अधिकार रखी थे और उसके बाद कराची अधिवेशन में भी मौलिक अधिकारों की मांग हुई थी तो आगे चलते हैं वरतमान में 6 मौलिक अधिकार है और प्रारं में जब समिनान बना था उस टाइम 7 मौलिक अधिकार थे किते थे उस टाइम साथ थे हैं संपत्ति के अधिकार को अनुछे 21 से हठा कर अनुछे 300 कौ में रखा गया है अब ये केवल क्या बन गया है एक विदिक अधिकार बन गया है हमारा क्या है विदिक अधिकार तो मौली का अधिकार है 6 और जो संपत्ति का अधिकार था एक बिदिक अधिकार बन गया है आगे देखते हैं मौलिक अधिकारों की विशेषता है अब विशेषता है क्या है इनकी प्रकरती देखते हैं राज्य के विरुद नागरिकों को परदान किये गए है ठीक तो अर्थात इनकी जो प्रकरती नकारात्मक है किसके लिए राज्य के लिए नकार आत्मक पर करती है ठीक क्योंकि इनके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जा सकते हैं अगर इनका उलंगन होता है तो यह हम लोगों को या नागरिकों को परदान किये गए मौलिक अदिकार किसको परदान है नागरिकों को परदान किये गए ठीक अब उद्देश से क्या है ताकि राजनेतिक लोगतंतर की इस्तापना की जा सके ताकि क्या की जा सके राजनेतिक लोगतंतर की इस्तापना की जा सके तीसरी विश्यस्ता है इनकी कि ये क्या होते हैं वाद योग्य होते हैं अब वाद योग्य का क्या मतला कि अगर इनका उलंगन ह होता है तो सुप्रीम कोट और हम जा सकते हैं हाइज कोट में जा सकते हैं वहां से हमें कि संदक्षन बिला हुआ है ठीक परंतु यह असीमित नहीं है इनकी कुछ सीमा है राज्य इन पर युक्त युक्त परतिवन लगा सकता है और राज्य आपातकाल के दौरान भी इनका निलमन कर सकता है ठीक अब ये राज्य के विरुद तो दिये ही दिये गए हमें और व्यक्तियों के विरुद भी दिये गए ठीक कोई वेक्तिया मौलिक अधिकार का हनान करता है तो आप उसके खिलाब कोट में जा सकते हैं आगे चलते हैं अब कुछ अधिकार ऐसे हैं जो नगारात्मक परकृति की हैं और कुछ सकारात्मक चिक आगे चलते हैं अब मौलिक अधिकार जो 6 हमारे पास मौलिक अधिकार है उन स्वतनता का अधिकार अनुच्छेद 19-22, अ विरुथ अधिकार अनुच्छेद 23-24, धार्मिक स्वतनता का अधिकार 25-28, सिक्सायम सहस्कुर्ति सम्बंधी अधिकार 29-30, और आकरी है संवेधानिक उपचारों का अधिकार 22, तो हमारे पास क्या है, च्छे मौली का दिकार टोटल च्छे मौली का दिकार हमारे और इनका जिक्र मैंने कर लिया है आपको क्या करना है इनका करम वाइज आपको याद रखने है ठीक आगे चलते हैं और इनके ये भी याद रखने कि कौन सा किस अनुचेद में कौन सा दिकार है ये भी आपको अब एक अनुचेद को देखते हैं अनुचेद बारा तो अनुचेद बारा में राज्य सब्दी की परिवासा दी गई है ठीक, अब राज्य क्या होता है संसत चीक संसत आगे चलते हैं संसत प्रांतों के विधान मंडल प्रांतों के विधान मंडल नगर पालिकाएं, नगर पंचायतें, तथा अन्य सभी बैदानिक और गैर बैदानिक सस्ताएं क्या होती हैं, एक तरह से रज्य होती हैं, तो इसमें रज्य सब्दी की परिवासा दी गई है, अब बार बार रज्य आएगा तो उसका मतलब यही है, संसत होगी, प्रांतों के बिधान मंडलोगे नगर पालिकाएं, नगर पंचायत, अन्य सभी बैदानिक सस्ताएं क्या होती हैं, राज्य होती हैं, आगे देखते हैं, तेरवा अनुचेत क्या है, तेरवा अनुचेत हैं मूल अधिकारों को असंगत या अलपी करन करने वाली बिदियां सुनने होगी अर्था, हाई कोट या सुप्रिम कोट मूल अधिकारों का उलंगन करने पर विदि को वैद घोसित कर सकती हैं, यानि क्या है, अगर क्या होता है, आपके मौली का अधिकार रों का उलंगन होता है, उलंगन या कोई ऐसी विदि बन गई है, जो मौली का अधिकार का क्या कर या उसको कम कर रही है तो हाई कोट और सुप्रीम कोट क्या कर सकती है उस विदी को अवैद गोसिद कर सकती है चीक है ा तो और यहां अनुचित न्याईक पुनुराव لوकन का आधार भी है यानि या न्याईक शमिक्सा का आधार भी है तो आगे चलते हैं देखो जो न्याइक समिक्सा के तीन अनुचेद हमारे पास है एक तो अनुचेद 13 हो गया अनुचेद 226 हो गया और अनुचेद 32 हो गया ठीक है आगे चलते हैं तो आज के लिए इतना काफी है हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए के लिए आप बैल आइकन भी दबा लें लाइक और कमेंट करना न बोलें आज के लिए इतना काफिय है धन्यवाद कर दो